हेलो एवरीवन, वंस अगेन आपका स्वागत है you born academy में। जैसा कि हम पहले बता चुके हैं कि हम इस चैनल में कक्षा छः से कक्षा दस तक की साइंस को पूरी तरह डिकोड करेंगे। क्लास टेंथ के अंतर्गत साइंस का फर्स्ट चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशंस, रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। इससे पहले हम इस चैप्टर की चार वीडियो अपलोड कर चुके हैं जिसमें हमने डिफरेंट क्लास के जो मैग्नीशियम रिबन था उसको एयर में बर्न करने थे तो क्या प्रोडक्ट बनता है, उसके बाद जो हमारे पास जिंक था जिंक को सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्शन कराई थी तो उसके बाद क्या प्रोडक्ट बने थे उसको डिस्कस किया था। उसके बाद हमने जो केमिकल रिएक्शन है उसको कैसे राइट करते हैं इन सेंटेंस के रूप में, इन वर्ड्स के रूप में और इन सिंबॉलिक फॉर्म में, तो ये डिफरेंट इसको हमने डिस्कस किया था। और उसके बाद हमने कैसे केमिकल रिएक्शन को बैलेंस किया जाता है उसको डिस्कस किया था। आज के इस वीडियो में हम जो डिफरेंट केमिकल रिएक्शन है उनकी जो physicalstate है उस physicalstate को कैसे लिखते हैं, सॉलिड फॉर्म में है, लिक्विड फॉर्म में या गैसियस फॉर्म में या एक्वस फॉर्म में है, तो जो डिफरेंट physicalstate है तो उसको कैसे लिखा जाता है तो उसके बारे में क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरी वीडियो मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं chemical reaction and equations part fifth, step six seventh. इससे पहले इसके जो स्टेप सिक्स तक था उसमें इक्वेशन को बैलेंस कैसे किया जाता है तो उसके बारे में डिस्कस किया था हमने, तो उसको हम पिछले पार्ट वीडियो नंबर फोर में क्या किए थे, डिस्कस किया था। तो वीडियो नंबर फिफ्थ तक फोर्थ तक पहले देखिएगा और इस वीडियो को उसके बाद देखें। तो step seventh, writing symbols of physical state, यानी जो हम केमिकल इक्वेशन लिखते हैं उन केमिकल इक्वेशन में या रिएक्शन में उन जो डिफरेंट एलिमेंट्स हैं या जो रिएक्टेंट स्पीसीज है या फिर जो प्रोडक्ट स्पीसीज है उनकी जो physicalstate है उस physicalstate को कैसे लिखते हैं तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Carefully examine the above equation balanced equation, ठीक है। इससे आपको याद रखो, इससे पहले हमारे पास क्या थी, बैलेंस्ड इक्वेशन थी, जिसमें ये वाली वो यही इक्वेशन है जिसमें हमने आयरन को वाटर से क्या किया था, रिएक्ट किया था, तो उसके बाद जो हमारे पास प्रोडक्ट बना था वो F E three O four plus hydrogen gas क्या होती है, रिलीज हुई थी। तो इसमें जो थ्री आया कोफिशिएंट थ्री आया, इसके अंदर कोफिशिएंट जो फोर आया, इसमें जो कोफिशिएंट फोर आया, तो इसको हम पिछले जो वीडियो है उसमें डिस्कस कर चुके हैं कि कैसे इसको प्लेस किया जाता है। तो हमारे पास जो इक्वेशन बैलेंस्ड है वो क्या है, three F E plus four H two is equal to F E three O four plus four H two. ये हमारे पास balancedchemicalequation है। Does this equation tells anything about the physicalstate of each reactant and product? अब यहाँ पर जो भी हमारे पास इक्वेशन दी गई है, ये हमने इक्वेशन कहा, तो इस इक्वेशन में हमें कुछ भी पता नहीं चल रहा है कि आयरन की जो physicalstate है वो क्या है, सॉलिड है, लिक्विड है या गैस है। वाटर की जो physicalstate है वो क्या है, सॉलिड, लिक्विड है, गैस है। वैसे F E three O four और एच टू, तो इनकी जो physicalstate है यानी जो भौतिक अवस्था है, इस भौतिक अवस्था के बारे में हमें कोई भी जानकारी नहीं मिल रही है। तो इसको क्या करते हैं हम, राइट करते हैं। No information has given in this equation about their physical state, ठीक है। तो इस इक्वेशन में इनकी physicalstate के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है।
To make a chemical equation more informative, the physical state of the reactants and product are mentioned along with their chemical formulas. यानी हमें क्या होता है, जो बैलेंस, अगर हम और ज़्यादा इस इक्वेशन को इंफॉर्मेटिव बनाना चाहें तो हमें क्या होता है कि उस डिफरेंट रिएक्टेंट स्पीसीज और जो प्रोडक्ट स्पीसीज है उनकी जो physicalstate होगी उस physicalstate को हमें क्या करना होता है, लिखना होता है। सॉलिड, लिक्विड या गैसेस, किस स्टेट में वो एलिमेंट या जो हमारे पास कंपाउंड है वो गिवन इक्वेशन में कौन सी स्टेट में उपस्थित है। The gases, liquid, aqueous and solid state of reactant and product are represented by the notation G L A Q S respectively. तो हम क्या करें, अगर हमारे पास क्या होगा, सॉलिड स्टेट होगा, ठीक है, अगर हमारे पास क्या होगा, जो सब्सटेंस है वो सॉलिड स्टेट में होगा तो उसके लिए क्या यूज करेंगे हम, एस का यूज करेंगे, ठीक है। लिक्विड स्टेट होगा, लिक्विड स्टेट में होगा तो उसके लिए हम शॉर्ट फॉर्म क्या करेंगे, एल को यूज करेंगे, लिक्विड स्टेट के लिए होगा। अगर गैसियस स्टेट होगा, गैस फॉर्म में होगा सब्सटेंस, तो उसके लिए क्या करेंगे हम, जी का स्मॉल करेंगे, स्मॉल जी लिखा जाएगा, तो स्मॉल जी के फॉर्म में इसको हम राइट करते हैं। उसके अलावा अगर हमारे पास जो सब्सटेंस होगा, ठीक है, सब्सटेंस होगा एक्वस स्टेट है, एक्वस स्टेट, तो उसके लिए जो सिंबल लिखा जाएगा वो ए क्यू लिखा जाएगा। एक्वस स्टेट कहने का अर्थ क्या है, जैसे हमारे पास क्या था, अल्कोहल है, ठीक है, इथेनॉल है, ये अल्कोहल है, अल्कोहल को हमने वाटर में मिक्स कर दिया तो अल्कोहल उस स्थिति में था, तो जैसे प्योर अल्कोहल था उसको हमने वाटर में मिक्स कर दिया, तो वाटर में मिक्स करने के बाद क्या बना, उसका जो सोल्यूशन होगा उसे क्या बोलेंगे, एक्वस स्टेट। यानी जो अल्कोहल है वो क्या है, वाटर के रूप में क्या है, प्रेजेंट है, ना तो प्योर लिक्विड है, ठीक है, ना ही क्या है उसमें प्योर सॉलिड है और गैसी स्टेट में है, बट उस स्टेट में क्या कहेंगे उसको हम, एक्वस की स्टेट कहेंगे, मतलब जलीय विलयन कह सकते हो उसको। एक्वस स्टेट का अर्थ क्या है, जलीय विलयन। जैसे नमक था, नमक को हमने चीनी, नमक या चीनी को हमने क्या कर दिया, पानी में घोल दिया, पानी में डिजोल्व कर दिया, तो पानी में डिजोल्व करने के बाद उसका जो सॉल्यूशन बनेगा उससे क्या बोलेंगे हम, एक्वस। उस सॉल्यूशन को क्या बोलेंगे हम, एक्वस इन स्टेट बोलेंगे। तो ये हमारे पास क्या है, गैसीय स्टेट होगा तो उसके लिए जी, लिक्विड स्टेट होगा तो उसके लिए एल, एक्वस स्टेट होगा, जलीय विलयन होगा तो उसके लिए हम ए क्यू, सॉलिड स्टेट होगा तो उसके लिए हम एस का उपयोग करेंगे। The word aqueous is written if the reactant or product is present aqueous solution in water, ठीक है, जब जल में क्या होगा उसका विलयन बनाया होगा, जैसे हमारे पास क्या है वाटर का हमने, ठीक है, जैसे आ, हमने कहा था शुगर को हमने क्या कर दिया, वाटर में डिजोल्व कर दिया, तो वाटर में डिजोल्व करने के बाद जो उसका पार्ट बनेगा तो उसे क्या बोलेंगे, एक्वस स्टेट। यानी जो हमारे पास क्या होगा, अगर सॉल्वेंट वाटर लिया जा रहा है, अगर हमारे पास क्या होगा, सॉल्वेंट वाटर लिया जा रहा है, विलायक जल लिया जा रहा है, तो उसे क्या बोलेंगे हम, एक्वस स्टेट की टर्म्स में उसको हम राइट करेंगे।
अब हमारे पास जो ऊपर दी हुई इक्वेशन थी, ये आपको याद आ रहा होगा, ये हमारी जो इक्वेशन है, ठीक है, यहाँ पर कोई physicalstate के बारे में हमें नहीं पता चल रहा है, तो इसी को हम मोर इन्फॉर्मेटिव बनाने के लिए, इससे ज़्यादा सूचना प्राप्त करने के लिए हमने क्या कर दी, यहाँ पर जो डिफरेंट एलिमेंट थे, इन डिफरेंट एलिमेंट की जो physicalstate है उसको क्या कर दिया हमने, राइट कर दिया। अब देखिए हमारे पास जो बैलेंस इक्वेशन थी वो क्या थी, three F E plus four H two is equal to F E three O four plus four H two. तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, जो आयरन है वो आयरन की जो physicalstate है वो क्या है, सॉलिड। आयरन क्या है, ठोस अवस्था में यहाँ पर प्रेजेंट है। तो इसको हम क्या लिखेंगे, एस, और एस को किस में लिखा जाएगा, ब्रैकेट में, ठीक है। गलती से इसको ऐसे मत लिख दीजिएगा, एफ ई था हमारे पास, ठीक है, आपने सॉलिड स्टेट लिखने के लिए एस कर दिया। अगर आप इसको ऐसा कर देंगे, सॉलिड स्टेट में इसको एस कर देंगे, तो ये अगर ब्रैकेट नहीं लगाया तो ये किसी दूसरे एलिमेंट को क्या करेगा, रिप्रेजेंट कर लेगा। अगर आपने ब्रैकेट नहीं लगाया तो ये क्या करेगा, किसी दूसरे कंपाउंड को क्या करेगा, रिप्रेजेंट कर देगा। अगर आपने ब्रैकेट नहीं लगाया तो उस स्टेट में इस फॉर्मूले को क्या पढ़ा जाएगा, अब एफ ई एस, उस फॉर्मूले को क्या पढ़ाया जाएगा, F E S, iron sulphide बन जाएगा ये, ठीक है। जबकि हमारे पास क्या था, आयरन था। तो आपको क्या लिखना है, इसको इन सिंबल को यूज़ करना है। जैसे हमने एफ ई लिखा, ब्रैकेट में लिखना है एस को, एस को किस में लिखना है, ब्रैकेट में। अगर ब्रैकेट का यूज़ नहीं किया आपने तो ये एफ ई एस पढ़ा जाएगा, ये क्या हो जाएगा, आयरन सल्फाइड हो जाएगा, जबकि आपके पास था क्या, आयरन था, ठीक है। इस चीज़ को याद रखिएगा। प्लस फोर एच टू, और वाटर किस स्टेट में, यहाँ पर गैसीय स्टेट में है, ठीक है। वाटर किस स्टेट में है, गैसीय स्टेट में क्या होगा, प्रेजेंट होगा। तो हमारे पास प्रोडक्ट क्या बना, F E three O four solid state plus four H two, और एच टू की जो स्टेट है वो क्या है, गैस स्टेट है अगेन, ठीक है। हमारे पास एच टू की कौन सी स्टेट है, हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन किस अवस्था में रहता है, गैसीय अवस्था में रहता है। अब यहाँ पर देखिएगा जो वाटर है, ठीक, हमारे पास एफ ई क्या है, आयरन, एफ ई क्या है हमारे पास, आयरन। आयरन को हम किससे रिएक्शन करा रहे हैं, एच टू। अगर हम नॉर्मली सोचें तो ये क्या हमारे पास जल है, वाटर है, तो ये इससे रिएक्शन कर रहा है। अगर आपको याद आ रहा होगा, अगर हम आपने देखा होगा जो आ, लोहे की बाल्टी होती है, लोहे की बाल्टी में पानी भरा रहता है। अदरवाइज ये रिएक्शन ऐसे ही पॉसिबल हो जाती लिक्विड स्टेट में। वाटर को अगर हम लिक्विड स्टेट में लेते, अगर ये इक्वेशन ऐसे ही पॉसिबल हो जाती तो इसका मतलब क्या था, जो लोहे की बाल्टी में पानी रखा हुआ आपने, वो उस पानी से क्या हो जानी चाहिए, उसकी रिएक्शन हो जानी चाहिए थी, उसकी अभिक्रिया हो जानी थी, लेकिन ऐसा कभी भी नहीं होता है। तो इसके लिए क्या चाहिए, आयरन को वाटर से रिएक्शन करने के लिए वाटर की क्या होनी चाहिए, स्टीम होनी चाहिए। स्टीम मतलब भाप, तो वाटर क्या होना चाहिए, गैसीय अवस्था में वहाँ पर उपस्थित होना चाहिए, तभी क्या करेगा, इसके साथ रिएक्शन करेगा, नहीं तो इसके साथ आयरन की वाटर से रिएक्शन नहीं होगी। अगर लिक्विड स्टेट में वाटर होगा तो लिक्विड स्टेट में आयरन वाटर से कभी भी रिएक्शन नहीं करता है। तो कौन सी physicalstate होनी चाहिए, गैसीय स्टेट, ठीक है, जी के फॉर्म होगा, यानी आयरन की स्टीम होगी तो तभी क्या करेगा, उससे रिएक्शन करेगा। तो ये हमारे पास क्या थी, इसकी physicalstate क्या कर दी हमने, राइट कर दी।
Note that the symbol G is used with H two to indicate that in this reaction water is used in the form of steam. ये तो मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ। Usually physical state are not included in a chemical equation unless it is necessary to specify them. ठीक है, हमारे पास क्या है, जब किसी अभिक्रिया में क्या होगा, जब तक कोई स्पेसिफाई नहीं है तो उसमें क्या करता हम, जो उसकी physicalstate है उस physicalstate के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, आवश्यक नहीं है। ठीक है, स्पेसिफाई करने के लिए आवश्यक नहीं है। Usually physical state are not included in a chemical reaction unless it is necessary to specify them. ठीक है, उसको पर्टिकुलर कंपाउंड को या पर्टिकुलर जो स्पीसीज है उसको अगर स्पेसिफाई करने की ज़रूरत नहीं है तो हम physicalstate को मेंशन नहीं करेंगे। Sometimes the reaction conditions such as temperature, pressure, catalyst, et cetera for the reaction are indicated above and or below the arrow in the equation. For example, अब देखो हमारे पास क्या था, कुछ रिएक्शन थी, कुछ रिएक्शन तो वैसे ही हो जाती हैं, बस कुछ रिएक्शन में क्या होता है कैटलिस्ट, ठीक है, या टेम्परेचर या प्रेशर की क्या होती है कुछ कंडीशन देनी पड़ती है तभी वो रिएक्शन क्या होती है कंप्लीट होती है। क्या कह रहे हैं हम, हमारे पास कुछ रिएक्शन ऐसी होती हैं जिनमें क्या होता है टेम्परेचर देना पड़ता है कि सर्टेन टेम्परेचर यानी फिक्स्ड टेम्परेचर पर रिएक्शन होती है, उससे ऊपर के तापमान पर होगी जबकि उससे नीचे के तापमान पर रिएक्शन नहीं होगी। या हमें प्रेशर देना पड़ता है कि सर्टेन प्रेशर दिया हमने तभी क्या होगी रिएक्शन कंप्लीट होगी, या हमने क्या दिया उसको कैटलिस्ट यूज़ किया तो तभी क्या होगी रिएक्शन कंप्लीट होगी। तो कैटलिस्ट क्या होता है इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है, उत्प्रेरक बोलते हैं इसको हम, तो इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो ये क्या होता है, इसको भी हमें स्पेसिफाई करना पड़ता है। तो इनको स्पेसिफाई करने के लिए क्या करता है हम, उसको एरो के ऊपर, यानी जो एरो दे रखा हमने यहाँ पर एरो लगा रखा है, इस एरो को ऊपर या नीचे क्या कर देंगे हम इसको राइट कर देंगे, ठीक है। क्या कहा हमने, सर्टेन कहीं पर हमें कोई लिखना है तो उसमें क्या करता है हम, जो इक्वेशन होती है उसकी जो physicalstate है, physicalstate को लिखने के बाद उसमें क्या करते हैं हम, जो टेम्परेचर और जो प्रेशर होता है, टेम्परेचर और प्रेशर किस कंडीशन में है या कितने तापमान पर उस रिएक्शन को कंप्लीट किया जा रहा है, तो उसको क्या करते हैं हम देते हैं, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। अब हमारे पास रिएक्शन क्या है, C O plus H two. हमारे पास केमिकल इक्वेशन क्या है, C O plus two H two is equal to क्या था, C H three O H, ठीक है। सी ओ जो फॉर्मूला है इसमें याद रखिएगा सी और ओ दोनों कैपिटल है, आपको सी कैपिटल ओ स्मॉल नहीं कर देना है। अब अगर आपने ऐसा कर दिया, सी ओ ऐसे लिख दिया, तो ये कोबाल्ट को दर्शाता है। ये किसको दिखाता है, कोबाल्ट को। जबकि यहाँ पर हमारे पास जो दिया गया इक्वेशन में जो रिएक्टेंट स्पीसीज है वो क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, ठीक है। सी ओ कार्बन मोनोऑक्साइड की अपना में गैस है, तो सी ओ कार्बन मोनोऑक्साइड आपने नाम सुना होगा, ठीक है। जब क्या करता हम किसी सब्सटेंस का इनकम्प्लीट कंबशन होता है तो वहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड गैस रिलीज की जाती है। तो carbon monoxide plus two H two hydrogen gas to give methanol, ठीक है। कितना क्या देगा हमें, methanol. C H three O H किसका फॉर्मूला है, मिथेनॉल, ठीक है। लिक्विड इन स्टेट में इसकी लिक्विड physicalstate है इसकी। अब यहाँ पर जो टेम्परेचर है, ये जो एरो लगा रखा है, इस एरो के ऊपर हमें टेम्परेचर कितना चाहिए होता है, थ्री फोर्टी एटमॉस्फेयर। कितना चाहिए होता है, थ्री फोर्टी एटमॉस्फेयर, यानी तीन सौ चालीस एटमॉस्फेयर हम इसको तापमान देंगे, सॉरी प्रेशर देंगे, सॉरी तापमान नहीं प्रेशर। अगर हम इसको तीन सौ चालीस एटमॉस्फेरिक प्रेशर देंगे, दाब देंगे, तभी क्या होगा, ये इक्वेशन कंप्लीट होगी। ठीक है, तो क्या कहा हमने, इस एरो के ऊपर, इस एरो के ऊपर क्या लिखेंगे हम, तीन सौ चालीस एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तीन सौ चालीस वातावरणीय दाब दिया जाएगा, तभी क्या होगी, इक्वेशन पूरी होगी। ठीक है, तो एरो के ऊपर लिखा जाता है तीन सौ चालीस। दूसरे हमारे पास इक्वेशन है six C O two plus six H two is equal to arrow to give भी बोल सकते हो उसको हम। ठीक है, तो हमारे पास क्या बनेगा, C six H twelve O six plus O two, C six H twelve O six, six C O two किसका फॉर्मूला होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, एच टू किसका होता है, वाटर का formula, C six H twelve O six किसका है, ये होता है ग्लूकोज का फॉर्मूला, किसका, ग्लूकोज। ठीक है, C six H twelve O six किसका फॉर्मूला होता है, ग्लूकोज का। Now plus O two, O two किसका होता है, ऑक्सीजन का। ओ टू किसका हमारे पास, ऑक्सीजन का फॉर्मूला होता है, ऑक्सीजन गैसीय रूप में होता है, तो ओ टू किसका, ऑक्सीजन का फॉर्मूला होगा। तो यहाँ पर देखो कंडीशन क्या चाहिए होती है, ये आपको याद आ रहा होगा, ये इक्वेशन आप इससे पहले भी पढ़ चुके होंगे। कौन सी इक्वेशन बोलते हैं इसको हम, फोटोसिंथेसिस की इक्वेशन बोलते हैं। प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया के दौरान यही इक्वेशन वहाँ पर पूरी की जाती है, तो ये वही अभिक्रिया है। तो हमारे पास क्या है, six C O two plus six H two is equal to C six H twelve O six plus O two, ये हमारे पास इक्वेशन है। अब ये किसकी प्रेजेंस में होती है, आपको याद आ रहा होगा फोटोसिंथेसिस के लिए क्या रिक्वायरमेंट है, याद करो याद करो क्या है, क्लोरोफिल और दूसरा सनलाइट। तो इसके लिए क्या लिखेंगे, क्लोरोफिल। ठीक है, क्लोरोफिल आ जाएगा एक सब्सटेंस, इस एरो के ऊपर एक जगह क्लोरोफिल लिख सकते हैं और दूसरी जगह क्या लिख सकते हैं आप, सनलाइट लिख सकते हैं। दूसरा क्या चाहिए हमें, सनलाइट चाहिए। तो सूर्य का प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में क्या होगा, यह अभिक्रिया पूर्ण की जाएगी। अभी इसी क्वेश्चन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, six C O two plus twelve H two भी लिख सकते हैं इसकी जगह हम। ठीक है, कहीं पर इसको ऐसे भी लिखा जाता है six C O two plus twelve H two to give C six H twelve O six. इसके बाद हम एरो लगाएंगे तो क्या बनेगा, C six H twelve O six plus six H two O, ठीक है, छः जल के अणु बनेंगे प्लस ओ टू। तो ऐसे भी इस इक्वेशन को हम राइट कर सकते हैं। क्या कहा हमने, six C O two plus twelve H two O to give, arrow लगाएंगे C six H twelve O six plus six H two O plus O two. तो ऐसे भी इस इक्वेशन को हम क्या करते हैं, राइट करते हैं। ठीक है, तो आप आपके एन सी ई आर टी में, ठीक है, जैसे दिया है तो उसके हिसाब से हम इसको मेंशन कर सकते हैं। इंग्लिश के एन सी ई आर टी में ऐसा दिया हुआ है, हिंदी के एन सी ई आर टी में इसमें सिक्स एच टू भी लिखा हुआ है। तो वाला पार्ट हो गया। Using these steps can you balance equation given in the text earlier. ठीक है, इससे पहले आपको याद आ रहा होगा मैग्नीशियम रिबन वाला हमने एक्सपेरिमेंट किया था। ठीक है, याद आ रहा है मैग्नीशियम रिबन वाला एक्टिविटी वन पॉइंट एक्टिविटी वन पॉइंट टू या वन था शायद I think. तो हमारे पास क्या है, वहाँ पर मैग्नीशियम को हमने ऑक्सीजन के साथ बर्न किया था, तो हमारे पास कंपाउंड क्या बनाया था, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो मैग्नीशियम की जो physicalstate थी वो क्या होती है, सॉलिड। ऑक्सीजन की physicalstate क्या होती है, गैसीय स्टेट। और मैग्नीशियम कंपाउंड, मैग्नीशियम ऑक्साइड का जो कंपाउंड बना था वो कौन से physicalstate में है, सॉलिड स्टेट में है। मैग्नीशियम राख बनी थी वहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या हमारे पास जो डिफरेंट एलिमेंट है उनकी क्या है हमारे पास physicalstate है। तो physicalstate देने के बाद हमारे पास जो इक्वेशन होती है वो और ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव मिल जाती है, यानी उस इक्वेशन से हमें और ज़्यादा सूचना मिलती है। इसके बाद जो अगला वीडियो होगा उसको हम वीडियो नंबर सिक्स में क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे। यानी जो चैप्टर होगा उसको हम अगले वीडियो में क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।